सिंगल लेर रहेगी इसतर से आप एंडॉर्मिस बनाये इसके बाद सिंगल लेर पैरि साइकल एंडॉर्मिस की लाइन पूर कर दीजिए इसी परकार इसी के नीचे आप बना देजिए पैरि साइकल कि इसको पूरा कर दीजिए डबल अब हम अंदर में फोकस यह अंदर करेंगे कि इसमें वैस्कुलर टिस्यू कैसे बनाना है जायलम और फ्लोहम जायलम जो बनेगा वो जिस यह थिक वाल्ट सेल्स आपने बनाई थी बैसे बनेगा इस तरह से इसमें बड़ा वाला जायलम मेटा जायलम कहलाते हैं बैसल्स बड़ी होती है और छोटे वाले प्रोटो जायलम तो बाहर की तरफ प्रोटो जायलम बनाईए आपको इसको हम बाहर बना के दिखाएंगे आपको बड़ा पहले इसमें अंदर हम आपको पतले पैंसे से बनाते हैं यह देखिए इसको पत्ले से बनाते हैं यहां बोर की तरफ इस्माल और 이것 है अन्दर की तरफ कि बड़ा बनाई है यहां फिर बाहर आगा तो इसमाल , फिरे बड़ा बस लेबलिंग्स लेडा बेंगे एक तरफ आप त्पर एक आ Pandora में इसको लोकि अटर कॉर्टेक्स इसके बाद इसको लोखिए मिडिल कॉर्टेक्स पूरा पूरा लोखेंगे सोरी यहां तक है आउटर कॉर्टेक्स यह होगा अपना मिडल कॉर्टेक्स इसके बाद अंदर वाला यहां इसको मुटा दीजिए यहां तक है फिर सबसे अंदर वाला पोर्शन यह है इनर कॉर्टेक्स इसके बाद एंडूडर्मेस एंडोडर्मिस के बाद सबसे अंदर वाली लेयर पेरिसाइकल यहां ध्यान से आपको लेवलिंग करनी है यह जायलम है इस तरफ कर देते हम लोग जायलम में दो बाहर की तरफ प्रोटो जायलम और यह बीच में जो बड़े वाली वैसल्स दगरी है मेंटा जायलम इसके बाद यह बीच में जो सेल्स रहती हैं वो काम करती हैं वो रहती हैं आपकी फ्लॉम की नीचे लिखिए फिगर टी एस स्टेम पाइको पोडिया इसके बाद बात करते हैं लोग इस्ट्रॉविलस की इस्ट्रॉविलस अभी आपको दिखाए था है एक बार और दिखा देते हैं यह देखिए जब इसमें रिप्रोडक्शन होना सुरू होता है तो तने के सीज़ पर एक कौन जैसे स्ट्रॉक्चर बनती है स्ट्रॉविलस कहते हैं यह लीप्स के दवार आई आई यह सेंट्राल एक्सिस हो गया है इस एक्सिस के चावं तरफ लीप्स लगी होती है जिन्हें बोलते हैं इस्पोरोफिलस यह इस तरह से और इस इस्पोरोफिल के ऊपर लगा होता है एक इस्पोरेंजिया ऐसा नेक्स्ट आजाए ऊपर बढ़ जाए थोड़ा सा फिर एक और बना लेजिये इस तरह से आई इस इस तरह यहां बनाए इसको थोड़ा सा ऊपर बनाए इस पारली अरे ने डूती है इसकी यह बन गया एक फिर यहां बनाए दूसरा यह अदर गोल बना दीजिये नाम लग दीजिये इस इस एक्सेस यहां बड़ी रहेंगी यह उपर जाने पर इनकी साइज थोड़ा चोटा कर दीजिए ऐस तरह से बना सकते हैं बाप एक्सेस इनको लिखिए इस पोरो फिल और यह गोरे जो बीच में लगी होजी है यह इस पो अ इस पो रेंजिया इस पो रिंजिया जो पर होते हैं किल्मरों कि शुर्ण शु忘पिल जब जमीन पर गरते हैं तो इन से बनता है ऊंप comport pretend गैमीटोफाइट उस गैमीटोफाइट से फिर स्पोरफाइट बनेगा, हम लाइफ साइकल देएंगे तो हम आपको बताएंगे यह हो जाता है, स्पोरफिल का LS यह जो स्पोर्ट्स गैमीटोफाइट बनाते हैं तो एकजाम एक प्रिशन आता है यह देखिए, यहां से स्पोर्ट्स नीचे के रहे यह तो इसको नीचे आप लिख दीजिए LS स्ट्रॉविलस बस इतना आपको करना आती हो गया इसका काम इसको जो स्पोर्ट्स होते हैं यूनी सेलोडर स्ट्रॉक्चर्स होती है और यह अंकुरित होकर बनाती है गैमीटोफाइट गैमीटोफाइट कई प्रकार के हो सकते हैं कुछ-कुछ दिखने में ब्रावफाइट्स के दिखते हैं और इनको बोलते हैं प्रो थैलस पर एक चाम पर शना आता है लाइकोपॉडियम के बिभिन Pengar के प्रोतेलस में कीजिए या लाइकोपॉडियम के बिभिन Pengar के गैमीटोफाइट का ब्रड़न कीजिए तो यह कुछ इन्द्र्यध disgust रहते हैं छुनम एन्थ्रीः्दिया और आठिटी गुणिया इनिफर बनते हैं तो कितने परकार के हो सकते हैं यह आप तयार कीजिए आपको बुक में तीन परकार के मिल जाएंगे और उसके चत्रा तयार कीजिए अब हम आपको बताते हैं इसकी लाइफ साइकल